हेलो Umang batch के प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? बच्चों मैं हूं आलोक चौबे और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने प्यारे से PhysicsWallah Foundation चैनल पर। तो बच्चों जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं stars and the solar system. बच्चों क्या आप सभी लोगों ने ये नजारा कभी देखा है? देखा है? हाँ देखा है सर। पर बच्चों क्या ये आपको हर जगह देखने को मिलता है? नहीं। बच्चों जब हम बात करें बड़े शहरों के, तो बड़े शहरों में हमें क्लियर स्काई नहीं होता है, क्योंकि वहां पे डस्ट और पॉल्यूशन की वजह से हमें स्काई एकदम क्लीन नहीं दिखता है। पर बच्चों आप में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो कि गांव जाते होंगे या फिर वहां रहते होंगे, वो उन बच्चों ने देखा होगा कि रात के समय में गांव में जो आसमान होता है वो एकदम क्लीन दिखता है, वहां पर बहुत सारी चीजें दिखती हैं। तो बच्चों आज हम वही बात करने वाले हैं कि आखिर आसमान को देखना इतना प्यारा, इतना सुंदर क्यों लगता है, उसमें क्या-क्या चीजें होती हैं, उन सभी चीजों के बारे में हम बात करेंगे। बच्चों उससे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट न्यूज दे दूं। बच्चों आप सभी लोगों के लिए एक सरप्राइज है जो कि बहुत जल्द आने वाला है। क्या है वो सरप्राइज? बच्चों 25 फरवरी, 25 फरवरी को आप सभी लोगों के लिए एक सरप्राइज आ रहा है, क्योंकि उस दिन PW PhysicsWallah मनाने जा रहा है विश्वास दिवस। तो बच्चों सभी लोग तैयार रहिए विश्वास दिवस के लिए, उस दिन आप सभी लोगों को मिलने वाला है एक सरप्राइज। आते हैं हम अपनी क्लास में, जहां पर हम बात करेंगे बच्चों stars and solar system. इस क्लास में हम इन सभी पॉइंट्स पर बात करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, इन सभी चीजों को हम सीखने वाले हैं। क्या क्या है बच्चों वो पॉइंट्स? तो सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों मून, चांद के बारे में। बहुत सुना होगा आप सभी लोगों ने चांद के बारे में, बहुत सारी शायरियां सुनी होंगी आप सभी लोगों ने चांद के बारे में। तो आज हम बात करेंगे आखिर चांद है क्या और क्यों उसके बारे में इतनी शायरियां सुनी जाती हैं, लिखी जाती हैं। फिर हम बात करेंगे बच्चों Star क्या होते हैं, stars के बारे में बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे Constellations क्या होते हैं, Solar system के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे some others member, some other member of the solar system. इन सभी के बारे में आज हम करने वाले हैं डिस्कशन। तो बच्चों कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगे उसको नोट कीजिए और ध्यान से सुनते जाइएगा क्लास को, क्योंकि बीच-बीच में मैं आप सभी लोगों से क्वेश्चन भी पूछता जाऊंगा। तो बच्चों कैसे क्वेश्चन का आंसर देना है पता है आप सभी लोगों को। जैसे ही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता है अपनी वीडियो को रोक दीजिए, आंसर बताइए और फिर से वीडियो स्टार्ट कीजिए और आगे बढ़ते जाइए। तो बच्चों ध्यान से सुनना है क्योंकि आप सभी लोगों को सही सही आंसर बताना है। चलते हैं आगे बच्चों।
आगे चलते हैं हम, उससे पहले उससे पहले ये देखिए, ये एक बड़ा ही प्यारा सा खूबसूरत सा नजारा आप सभी लोगों को देखने को मिल रहा है। ऐसा आप सभी लोगों ने देखा होगा। ऐसा कब देखने को मिलता है बच्चों? तो जब जब क्या हो, नाइट, जो नाइट के समय में स्काई एकदम क्लियर हो और चांद ना हो, तो उस समय में आपको आसमान बहुत ही सुंदर और प्यारा लगता है। बात करें हम बड़े शहरों की तो वहां पर पॉल्यूशन और लाइटों की चमक की वजह से हमें इतनी खूबसूरत, इतना खूबसूरत आसमान नहीं दिखता है, पर गांव में बड़ा ही प्यारा नजारा होता है, बहुत सारे बच्चों ने देखा होगा। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं और बात करते हैं आखिर ये सब चीजें जो आपको दिखती हैं वो है क्या, वो क्या है? तो बच्चों वो सभी चीजें क्या है, वो सभी चीजें हैं, उन्हें हम बोलते हैं सेलेस्टियल बॉडीज। बच्चों स्टार, स्टार क्या होता है? तो स्टार वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि आप सभी लोगों ने आसमान में देखे होंगे, जो चमकते हुए प्रतीत होते हैं, यानी वो ऑब्जेक्ट जो कि ट्विंकल करते हैं, यानी जो ट्विंकलिंग करते हैं, उन ऑब्जेक्ट्स को हम कहते हैं स्टार। पर सर क्या सारे ऑब्जेक्ट जो कि हमको दिखाई देते हैं आसमान में वो सारे ऑब्जेक्ट ट्विंकल करते हैं? नहीं बच्चों, सारे ऑब्जेक्ट नहीं चमकते हैं। तो वो ऑब्जेक्ट जो कि चमकते नहीं है, जो चमकीले नहीं होते हैं, उन ऑब्जेक्ट्स को क्या कहा जाता है? तो बच्चों उन ऑब्जेक्ट्स को कहते हैं हम प्लैनेट्स, यानी वो सेलेस्टियल बॉडीज जो कि चमकती नहीं है, ट्विंकल नहीं करती हैं, उन्हें हम कहते हैं प्लैनेट्स। इसके अलावा भी, इसके अलावा भी हमारे, हम बात करें solar system या हम बात करें हमारे यूनिवर्स में, आसमान में हमें बहुत सारी चीजें दिखाई देती हैं, जिनका हम एक एक करके डिस्कशन करेंगे, जिक्र करेंगे, बातें करेंगे, और वो सारी चीजें आप सभी को इस क्लास में देखने को मिलेंगी। अगर हम बात करें अपने आसमान में, आस, आसमान में तो जनरली हमको क्या-क्या चीजें दिखाई देती हैं बच्चों? हमें स्टार दिखाई देते हैं, प्लैनेट्स दिखाई देते हैं, मून दिखाई देते हैं, इनके अलावा भी बहुत सारे ऑब्जेक्ट दिखाई देते हैं, जैसे कि एस्टेरॉइड्स, कमेट्स, इसके अलावा मेटियोर्स, ये सारी चीजें हमको दिखाई देती हैं। अब इन सारी चीजों को क्या बोला जाता है? इन सारी चीजों को बोला जाता है सेलेस्टियल बॉडीज। सेलेस्टियल बॉडीज बोला जाता है बच्चों इन सारे ऑब्जेक्ट्स को। अब अगर हम बात करें जो स्टडी होती है इन सारे ऑब्जेक्ट्स की, सेलेस्टियल बॉडीज की, इसकी स्टडी को कहा जाता है एस्ट्रोनॉमी। इसकी स्टडी को कहा जाता है बच्चों एस्ट्रोनॉमी। और अगर हम भारतीय, हम भारतीय हैं, अगर हम देखें इंडिया के रिस्पेक्ट में, तो बच्चों एस्ट्रोनॉमी के रिस्पेक्ट में के बारे में बहुत ज्यादा काम किया गया है। बहुत पहले जब लोग हुआ करते थे तो उनके समय के हिसाब से उनको बहुत ज्ञान था एस्ट्रोनॉमी का। वो आसमान में तारों को देख के ये सारी चीजों को पता करते थे कि आने वाला जो सीजन है वो कौन सा सीजन होगा, कौन सा समय होगा, समय का पता करते थे, वो सीजन का पता करते थे, जिसके अकॉर्डिंग वो अपनी खेती किया करते थे। तो बच्चों वो बहुत सारी चीजें हुआ करती थी। हम सभी चीजों के बारे में बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं हम अपने आसमान में दिखने वाले सबसे ब्राइटेस्ट चीज से। बच्चों हम जब ऊपर देखते हैं आसमान में रात के समय में, तो हमें जो सबसे चमकीली चीज दिखती है वो है हमारा मून, वो है हमारा चांद। तो बात करते हैं बच्चों हम अपने चांद के बारे में। बहुत सुना होगा आप सभी लोगों ने चांद के बारे में, शायरियों में सुना होगा, ठीक है बच्चों। जो चांद होता है, अगर आपने देखा होगा तो वो एक एक जैसा नहीं दिखता है। चांद जो है बच्चों वो एक जैसा नहीं दिखता है। चांद हमें एक समय पर फुल पूरा एक डिस्क की तरह दिखता है और कुछ दिनों बाद चांद आसमान से गायब हो जाता है। तो आप सभी लोगों ने ऐसा देखा होगा, आपको कभी पूरा चांद दिखता है, फिर धीरे धीरे कम होने लगता है, कम होने लगता है और एक समय ऐसा आता है जब चांद आसमान से गायब हो जाता है और फिर वापस चांद धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा दिखने लगता है और फिर एक समय बाद वो पूरा एक डिस्क की तरह दिखता है। तो बच्चों इसे कहते क्या है, ये होता क्या है? तो बच्चों इसे कहते हैं फेजेस ऑफ मून। यानी बच्चों जो वेरियस शेप, शेप्स दिखते हैं हमको, जो वेरियस शेप्स दिखते हैं चांद के हमें थ्रू आउट द मंथ, यानी एक महीने में जो वेरियस शेप हमें दिखते हैं चांद के, उसे हम कहते हैं फेजेस ऑफ मून। अब बच्चों फेजेस ऑफ मून में दो कंडीशन होती है। एक कंडीशन होती है जब हमको चांद पूरा दिखता है, जब हमको चांद पूरा दिखता है यानी उस दिन पूरा एक चांद एक डिस्क की तरह दिखता है, उस दिन को हम कहते हैं, उस दिन को हम कहते हैं फुल मून। उस दिन को हम बच्चों हम कहते हैं फुल मून। और इसके ठीक ठीक पंद्रह दिन बाद बच्चों जिस दिन फुल मून होता है, अब देखिए पहले बात हम कर लेते हैं मून की। मून क्या है? मून एक इल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट है, या फिर हम बात करें नॉन इल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट है। इसका मतलब मून खुद लाइट प्रोड्यूस नहीं करता है, उसकी खुद की लाइट नहीं है। सर जब वो खुद लाइट प्रोड्यूस नहीं करता है तो फिर उसे हम देख कैसे पाते हैं? तो बच्चों हमने पढ़ा था, हमने लाइट चैप्टर में पढ़ा था कि जब सन से लाइट मून पर इंसिडेंट होती है और जितनी लाइट मून रिफ्लेक्ट बैक करता है, जितने पोर्शन से रिफ्लेक्ट बैक करता है, हम सिर्फ मून का उतना हिस्सा ही देख पाते हैं। तो बच्चों बात करें हम फुल मून की, तो उस दिन एक पूरे डिस्क के शेप में जब लाइट जो वहां से इंसिडेंट होती है सन से और वो रिफ्लेक्ट बैक होती है, तो हम एक डिस्क के रूप में पूरा चांद देख पाते हैं, जिसे हम कहते हैं फुल मून। और ठीक फुल मून के अगले दिन से जो चांद का शेप है वो धीरे-धीरे कम होने लगता है, कम होने लगता है, और एग्जैक्ट पंद्रह दिनों बाद, फिफ्टीन डेज बाद बच्चों जो मून है वो आसमान से गायब हो जाता है, यानी वो हमें दिखाई नहीं देता है। उस दिन को हम कहते हैं न्यू मून, उस दिन को हम कहते हैं न्यू मून। अब बच्चों ऐसे हिंदी में भी कुछ कहा जाता है, हिंदी में भी कहा जाता है, एक दिन को कहा जाता है पूर्णिमा और एक दिन को कहा जाता है अमावस्या। आप मुझे बताएंगे फुल मून को क्या कहा जाता है हिंदी में और न्यू मून को क्या कहा जाता है हिंदी में। तो बच्चों ये था मून के बारे में, आप सभी लोगों ने देखा होगा। आप चाहे तो ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जो मून है वो हमेशा एक शेप का नहीं दिखता है, धीरे-धीरे उसका शेप घटता है, वो गायब हो जाता है, वापस उसका शेप बढ़ता है और वो हमें एक कंप्लीट डिस्क के रूप में दिखाई देता है। और इस चीज को कहा जाता है फेजेस ऑफ मून। आगे चलते हैं बच्चों, अगर हम बात करें अगर हम बात करें, जैसा कि आप सभी को मैंने बताया कि जिस दिन हमको पूरा चांद दिखता है उस दिन को हम कहते हैं फुल मून डे, और ठीक फुल मून डे के अगले दिन से जो चांद है वो उसका शेप कम होते जाता है, होते जाता है। इसका मतलब वो बिकम थिनर एंड थिनर। और ठीक एग्जैक्ट पंद्रह दिनों बाद, पंद्रह दिनों बाद बच्चों जो चांद है वो हमें विजिबल नहीं होता है आसमान में, और उस दिन को हम कहते हैं, उस दिन को हम कहते हैं new moon day, new moon day. तो बच्चे ये थी चांद के बारे में बातें। अब अगर हम बात करें ये जो फेजेस ऑफ मून है इसका इंपॉर्टेंस क्या है, तो बच्चों फेजेस ऑफ मून का बहुत इंपॉर्टेंस है। अगर हम बात करें इंडियन पर्सपेक्टिव से, तो बच्चों जो भी त्योहार हमारे देश में मनाए जाते हैं वो फेजेस ऑफ मून को देख के मनाए जाते हैं। कैसे मनाए जाते हैं सर, ये आप कैसे कह रहे हैं? तो बच्चों आपको पता है जो दिवाली है वो कब मनाई जाती है? दिवाली मनाई जाती है न्यू मून के दिन। न्यू मून यानी जिस दिन, जिस दिन न्यू मून होता है बच्चों उस दिन दिवाली मनाई जाती है। इसी दिन भगवान श्री राम अयोध्या वापस लौटे थे, न्यू मून के दिन भगवान श्री राम अयोध्या वापस लौटे थे, जिसकी वजह से दिवाली मनाई जाती है। अगर हम बात करें बच्चों बुद्ध पूर्णिमा और गुरु नानक जयंती, तो वो फुल मून डे के दिन मनाई जाती है, वो फुल मून डे के दिन मनाई जाती है। वहीं जो महाशिवरात्रि है वो thirteenth day, thirteenth day of waning moon को मनाई जाती है। और ईद उल फित्र, ईद उल फित्र बच्चों वो मनाई जाती है the day following the sighting of crescent moon, यानी जो फेजेस ऑफ मून है, चांद को देख के, चांद को देख के भारत में त्योहार मनाए जाते हैं। भारत में बच्चों त्योहार कैसे मनाए जाते हैं? चांद को देख के मनाए जाते हैं। अब, अब बच्चों इसके अलावा आप सभी लोगों ने चांद के बारे में बहुत सारी शायरियां सुनी होंगी बच्चों, जैसे कि आज टूटेगा गुरूर चांद का, देखना दोस्तों आज मैंने उन्हें छत पर बुला रखा है। तो आखिर ऐसा क्या देखा, आखिर ऐसा क्या है चांद में जिसके ऊपर बहुत सारी शायरियां लिखी गई हैं? तो बच्चों जैसा कहा जाता है चांद वैसा नहीं है। कैसा है चांद? तो बच्चों चांद की सरफेस पर जब जाया गया, चांद की सतह पर जब देखा गया तो वहां पर बहुत सारे गड्ढे, वहां पर बहुत सारे गड्ढे मिले। चांद की जो सतह है बच्चों वो क्या है? डस्टी है और वो बैरन है, यानी वो बंजर है, वो जमीन एकदम बंजर है जिसके बारे में इतनी शायरियां लिखी जाती हैं। वहां पर बड़े-बड़े पहाड़ हैं, वहां पर कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, कोई पानी नहीं है। यानी बच्चों चांद पर जीवन संभव नहीं है। फिर भी चांद की बहुत तारीफ की जाती है, बहुत सारी शायरियों में चांद के बारे में लिखा जाता है, पर जब देखा गया तो ऐसा कुछ भी नहीं था। यानी दे-, देखने पे चांद के बारे में जो जो चीजें कही गई वो एकदम गलत निकली। अब बच्चों क्या चांद पर, क्या चांद पर आवाज सुनी जा सकती है? क्या चांद पर आवाज सुनी जा सकती है? Can we hear any sound on moon? तो बच्चों नहीं, चांद पर कोई आवाज सुनी नहीं जा सकती है। आखिर ऐसा क्यों होता है? तो बच्चों साउंड जब हमने पढ़ा था तो हमने वहां पर पढ़ा था कि साउंड को प्रोपेगेट होने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। साउंड को प्रोपेगेट होने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है और जब चांद पर एटमॉस्फेयर ही नहीं है तो वहां पर मीडियम ही नहीं है। इसका मतलब मीडियम के एब्सेंस के कारण वहां पर साउंड प्रोपेगेट नहीं कर सकता है। इस वजह से हम चांद पर किसी आवाज को नहीं सुन सकते हैं। अब बच्चों चांद पर आप सभी लोगों को पता होगा, ये आप सभी लोगों को पता होगा कि जुलाई 21 1969 को, जुलाई 21 1969 को एक अमेरिकी एस्ट्रोनॉट नील आर्मस्ट्रांग वो पहले व्यक्ति थे इस दुनिया के जो चांद पर गए थे। यानी 21 जुलाई 1969 को नील आर्मस्ट्रांग ने पहला, पहली बार चांद पर कदम रखा था और उसके बाद से फिर बहुत सारे लोग ऐसे हो गए हैं जो कि चांद की सतह पर जा चुके हैं। इसका मतलब जो चांद हमें एक समय बहुत दूर दिखाई देता था हमको, आज हम उस चांद पर भी पहुंच चुके हैं। बच्चों आगे बात करते हैं हम, आगे बात करते हैं चांद के अलावा हमें और क्या-क्या चीजें दिखती हैं आसमान में। तो बच्चों stars दिखते हैं हमको। Stars क्या होते हैं? अगर star को हम डिफाइन करें तो बच्चों आसमान में दिखने वाले वो ऑब्जेक्ट जो कि ट्विंकल करते हैं, यानी जो चमकने वाली चीजें होती हैं हमारे आसमान में, उन ऑब्जेक्ट्स को हम कहते हैं star. अब आखिर वो आसमान में क्यों चमकते हैं? क्योंकि बच्चों जो star होते हैं वो खुद लाइट प्रोड्यूस करते हैं, वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होते हैं। They have their own light. जैसे कि हमारा सन, सन भी क्या है बच्चों? सन भी एक star है जो खुद की लाइट प्रोड्यूस करता है, इस वजह से वो हमको इतना चमकीला दिखता है। अब बच्चों आपने देखा होगा कि जो star होते हैं वो बहुत छोटे-छोटे दिखते हैं, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह दिखते हैं हमको आसमान में। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बच्चों वो हमसे बहुत ज्यादा दूर होते हैं, बहुत ज्यादा दूर होते हैं। वहीं अगर हम बात करें सूर्य की, वहीं अगर हम बात करें सूर्य की, सन की, तो वो हमें बहुत बड़ा दिखाई देता है क्योंकि वो अर्थ से बहुत करीब है। बहुत करीब का मतलब 1 2 3 किलोमीटर नहीं, वो है 15 करोड़ किलोमीटर, 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। इसके बावजूद हमको वो इतना बड़ा दिखता है। और जो तारे होते हैं, जो star होते हैं बच्चों आसमान में, वो हमें बहुत छोटे-छोटे इसलिए दिखाई देते हैं क्योंकि वो हमसे बहुत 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 ज्यादा दूर होते हैं। कितना ज्यादा दूर होते हैं वो अब भी मैं आपको बताऊंगा। तो बच्चों star हम किन्हें कहेंगे? Star हम उन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट को कहेंगे जो कि आसमान पर हमें, आसमान में हमें चमकते हुए दिखाई देते हैं। इनकी खुद की लाइट होती है, they emit their own light. अब बच्चों उन स्टारों में, उन stars में जो लाइट प्रोड्यूस होती है वो किस वजह से होती है? तो उसमें बच्चों होती है हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस। जब इन हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस में रिएक्शन होता है तो उसके रिजल्ट से ट्रिमेंडस अमाउंट में heat and light energy produce होती है, heat and light energy produce होती है। अगर हम बात करें बच्चों सन की, तो सन भी क्या है? सन भी एक Star है, सन भी एक Star है जो कि हमको बहुत बड़ा दिखाई देता है, और सन एक अल्टीमेट सोर्स है जिसकी वजह से अर्थ को और अर्थ के अलावा बाकी सारे हमारे solar system में जो भी प्लैनेट्स हैं उन सभी को एनर्जी मिलती है। वो मिलती है सिर्फ और सिर्फ सन से, सिर्फ और सिर्फ हमारे सन से। ठीक है बच्चों, यानी Star किन्हें कहेंगे हम? Star उन ऑब्जेक्ट्स को कहेंगे जो कि आसमान में हमें चमकते हुए दिखाई देते हैं। Star हम उन ऑब्जेक्ट्स को कहेंगे जो खुद की लाइट एमिट करते हैं। अगर हम बच्चे कंपेयर करें, अगर हम कंपेयर करें कि जो तारे होते हैं वो कितनी दूर होते हैं, जो stars होते हैं वो हमसे कितनी दूर हैं, तो बच्चों हमारे सबसे निकटतम, हमारे सबसे करीबी जो तारा है वो है सन, वो है सन, और वो हमसे कितनी दूर है? वो हमसे इतने किलोमीटर दूर है। इसको आप पढ़िए कितने किलोमीटर दूर है, one five zero triple zero triple zero, fifteen crore kilometre, पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है बच्चों सन हमसे। अब सन के अलावा जो दूसरा सबसे निकटतम तारा है हमसे, दूसरा सबसे नियरेस्ट जो Star है अर्थ के, वो है प्रॉक्सिमा सेंचुरी, और वो इतने किलोमीटर है। इसको पढ़ लीजिए आप कितने किलोमीटर है। तो अब आपको समझ में आया कि जो तारे होते हैं वो हमें बहुत छोटे पॉइंट ऑब्जेक्ट के रूप में क्यों दिखाई देते हैं, क्योंकि वो हमसे बहुत दूर होते हैं। बच्चों ये सेकंड सबसे नियरेस्ट है, वो इतनी डिस्टेंस पर है, तो सोचिए और तारे जो होंगे और Star होंगे वो हमसे कितनी ज्यादा डिस्टेंस पर होंगे। अब बच्चों जब इतनी डिस्टेंस है, इतनी बड़ी बड़ी डिस्टेंस है, तो क्या इनको सिंपल यूनिट्स में मेजर करते हैं? क्या इनको हम सिंपल यूनिट्स में मेजर कर सकते हैं? मीटर, किलोमीटर, सेंटीमीटर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये डिस्टेंस बहुत बड़ी होती है। तो इस वजह से इतनी बड़ी डिस्टेंस को मेजर करने के लिए हम यूनिट यूज करते हैं लाइट ईयर, लाइट ईयर। अब बच्चों सुनने में तो लग रहा है लाइट ईयर, सर ईयर है तो क्या ये टाइम की यूनिट है? नहीं बच्चों, ये टाइम की यूनिट नहीं है, ये है डिस्टेंस की यूनिट, ये है डिस्टेंस की यूनिट लाइट ईयर। डिस्टेंस की यूनिट कैसे हो सकती है? तो डिस्टेंस की यूनिट ऐसे हो सकती है बच्चों, वन लाइट ईयर का मतलब होता है, वन लाइट ईयर का मतलब होता है कि लाइट ने एक साल में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की। लाइट की स्पीड आपको पता है बच्चों, लाइट की स्पीड होती है three into ten to the power six metre per second, three into ten to the power eight metre per second. ये होती है बच्चों लाइट की स्पीड। जब लाइट इतनी स्पीड से ट्रेवल करेगी तो वो एक साल में, एक साल में जितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी उसे हम कहेंगे वन लाइट ईयर, उसे हम कहेंगे वन लाइट ईयर। ओके बच्चों, चलते हैं आगे।
अब बच्चों जैसा कि आप सभी को मैंने बताया कि जो इतनी बड़ी डिस्टेंस होती है उसे हम मेजर करते हैं लाइट ईयर में, उसे हम मेजर करते हैं लाइट ईयर में। It is the distance travel by light in one year. The speed of light क्या होती है बच्चों? ये होती है three lakh, three lakh kilometre per second, three lakh kilometre per second, three into ten to the power eight metre per second. अब अगर हम बात करें, अगर हम बात करें जो सन है वो सन हमसे कितनी दूरी पे है, अगर हम बात करें लाइट ईयर के रिस्पेक्ट में तो हम कह सकते हैं बच्चों जो सन है वो हमसे एट लाइट मिनट की दूरी पर है। इसका मतलब जब सन से लाइट ट्रेवल करती है तो उस लाइट को एट मिनट लगते हैं अर्थ तक पहुँचने में। और किस स्पीड से ट्रेवल करती है बच्चों? वो इस स्पीड से ट्रेवल करती है, यानी इतनी स्पीड से ट्रेवल करने के बावजूद जो सन से लाइट आती है उसको आठ मिनट लगते हैं अर्थ सरफेस पर पहुँचने में। यानी जो अगर हम बात करें जो प्लैनेट्स हैं वो हमसे बहुत दूर हैं। अब अगर आज रात में, आज रात में आप कोई अगर तारा देखते हैं, अगर आप आज रात में कोई तारा देखते हैं, इसका मतलब वो जो लाइट आ रही है वो आप सोच सकते हैं कितने दिनों पहले, कितने साल पहले की लाइट है। यानी वो आज की लाइट नहीं है, वो बहुत साल पहले की लाइट हो सकती है जो कि ट्रेवल करती हुई आ रही है और आज इस वक्त वो आप तक पहुँची हुई है। यानी हम उस तारे को प्रीवियस यानी पहले के देख रहे हैं, यानी पहले उस तारे से लाइट निकली होगी, एमिट हुई होगी और उसको आज हम कई हजार कई सौ सालों बाद देख रहे हैं। बच्चों अगर हम बात करें जो हमारे सेकंड नियरेस्ट Star है अल्फा सेंचुरी, वो हमसे 4.3 लाइट ईयर्स दूर है, वो हमसे 4.3 लाइट ईयर्स दूर है। इसका मतलब बच्चों जब लाइट इतनी स्पीड से, इस स्पीड से ट्रेवल करेगी, इत-, इस स्पीड से ट्रेवल करेगी लाइट, तो उस लाइट को 4.3 इयर्स में जितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वो लाइट, उतनी ही दूर है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। यानी अगर आप लाइट की स्पीड से जाते हैं, लाइट की स्पीड से अगर आप जाते हैं अर्थ से, तो आपको 4.3 इयर्स लग जाएँगे प्रॉक्सिमा सेंचुरी पर पहुँचने में। अब बच्चों इतनी स्पीड से जाने के लिए कोई व्हीकल तो हमारे पास है नहीं, कोई व्हीकल तो हमारे पास है नहीं, यानी वहाँ पर जाना क्या है इस टाइम में अभी हम कहें तो फिलहाल में तो पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है, इन फ्यूचर कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि हमारे आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं वो नेक्स्ट किसी दूसरे Star पर भी जा सकती हैं। ओके, आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों हम तो जो stars होते हैं, क्या stars अपनी जगह पर स्टेशनरी होते हैं? तो बच्चों आप किसी एक पर्टिकुलर Star को देखिए, एक पर्टिकुलर Star को देखिए, आप उसको 2-3 घंटे तक ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि वो जो Star है उसकी पोजीशन चेंज हो रही है, वो ईस्ट टू वेस्ट मूव कर रहा है, वो ईस्ट टू वेस्ट मूव कर रहा है। क्या एक्चुअल में ऐसा होता है? क्या stars अपनी पोजीशन से मूव कर रहे हैं? तो बच्चों ऐसा नहीं होता है। ऐसा हमको इसलिए प्रतीत होता है, ऐसा हमको इसलिए दिखाई देता है क्योंकि हम जहाँ पर हैं, हम अर्थ पर हैं और अर्थ जो है वो अपनी एक्सिस पर वेस्ट टू ईस्ट रोटेट होती है। बच्चों अर्थ जो है वो अपनी एक्सिस पर वेस्ट टू ईस्ट रोटेट होती है। इस वजह से, इस वजह से हमें जो stars होते हैं वो ईस्ट टू वेस्ट मूव होते हुए दिखाई देते हैं। इस वजह से वो हमें ईस्ट टू वेस्ट मूव हुए दिखाई देते हैं, क्योंकि अर्थ अपनी एक्सिस पर वेस्ट टू ईस्ट मूव करती है। तो क्या सारे तारे आसमान में हमको जितने तारे दिखते हैं वो सारे तारे हमको मूव होते हुए दिखाई देते हैं? नहीं, एक तारा ऐसा भी है जो हमें मूव होता हुआ नहीं दिखाई देता है, वो अपनी पोजीशन पर ही रहता है। उस तारे को हम कहते हैं पोल स्टार। उस तारे को हम कहते हैं पोल स्टार। आखिर ऐसा क्यों होता है? बाकी सारे तारे जब ईस्ट टू वेस्ट मूव कर रहे हैं तो ये क्यों नहीं मूव कर रहा है? ये इसलिए मूव नहीं करता है बच्चों क्योंकि ये अर्थ के एक्सिस के अलोंग होता है, यानी अर्थ जिस एक्सिस के अलोंग मूव करती है जस्ट उसके ऊपर ही होता है पोल स्टार। इस वजह से इसकी जो पोजीशन है वो चेंज होती हुई हमको दिखाई नहीं देती है। अब बच्चों क्वेश्चन आ रहा होगा आप सभी लोगों के माइंड में, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपने बहुत पूछा होगा, छोटे में भी पूछा होगा लोगों से, आपको आंसर भी मिले होंगे कि जो तारे होते हैं वो हमको सिर्फ रात में ही क्यों दिखाई देते हैं, वो हमें दिन में क्यों नहीं दिखाई देते हैं? क्या दिन में जो stars होते हैं वो आसमान में नहीं होते हैं, सिर्फ वो रात को ही आते हैं? तो ऐसा नहीं है बच्चों, जो तारे हैं वो हमेशा हर समय हमारे आसमान में ही रहते हैं, पर वो दिन में क्यों दिखाई नहीं देते हैं, वो हमें रात में ही क्यों दिखाई देते हैं? तो इसका कारण यह है बच्चों कि दिन में जो सन से आने वाली लाइट होती है वो बहुत ज्यादा होती है और बहुत ज्यादा लाइट होने की वजह से हमें तारे दिखाई नहीं देते हैं। वहीं अगर हम बात करें जब रात हो जाती है तो रात के समय जो सनलाइट है वो कम हो जाती है, सनलाइट कम हो जाती है, इस वजह से आसमान में जो भी तारे थे वो अब हमें प्रॉपरली दिखाई देने लगते हैं। इसका मतलब जो तारे थे, जो स्टार हैं, वो दिन में भी होते हैं और रात में भी होते हैं, पर हमें दिखाई सिर्फ रात को ही देते हैं क्योंकि उस समय जो सन से आने वाली लाइट थी वो अब कम हो गई है, अब सन से लाइट नहीं आ रही है। ओके, तो चलिए बच्चों आगे चलते हैं। इसके बाद stars के बाद हमने मून की बात कर ली, चांद के बारे में बात कर ली। चांद जिसको बहुत खूबसूरत कहा जाता है वो एक्चुअल में वैसा नहीं है, वहां पर बहुत सारे गड्ढे हैं, कोई एटमॉस्फेयर नहीं, कोई पानी नहीं, बड़े-बड़े पहाड़ हैं, वो बंजर जमीन है। फिर भी उसके बारे में बहुत सारी शायरियां आप लोगों ने सुनी होंगी। फिर हमने बात की stars के बारे में। stars क्या होते हैं? वो ऑब्जेक्ट जो कि टिमटिमाते हैं, जो कि चमकते हैं, जिनकी खुद की लाइट होती है, जैसा कि हमारा सन। सन क्या है बच्चों? सन भी एक स्टार है और जो सेकंड नियरेस्ट स्टार है हमारे अर्थ से वो है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। ये तारे जो होते हैं वो बहुत दूरी पर होते हैं, हमने देखा कितनी दूरी पर। अब इतनी बड़ी डिस्टेंस को मेजर करने के लिए हम सिंपल यूनिट यूज नहीं होती है, इन सारे डिस्टेंस को मेजर करने के लिए लाइट ईयर एक यूनिट होती है जिसका यूज किया जाता है। लाइट ईयर क्या होता है बच्चों? एक साल में, एक साल में लाइट ने three into ten to the power eight metre per second की स्पीड से जितनी डिस्टेंस ट्रेवल की उतनी डिस्टेंस को कहा जाता है वन लाइट ईयर।
अभी तक हमने बात कर ली मून और स्टार की, अब हम बात करते हैं बच्चों कॉन्स्टेलेशन की। ये क्या होते हैं, कॉन्स्टेलेशन क्या होते हैं बच्चों? तो आप सभी ने देखा होगा आसमान में जब अभी आप क्लियर नाइट हो, क्लियर स्काई हो, आप देखेंगे कि आसमान में आपको कुछ ग्रुप्स ऑफ स्टार दिखेंगे जो कि एक शेप बनाते हैं, जो कि एक आकार बनाते हैं और उस आकार को आप याद रख सकते हैं। यानी आप आज भी देखेंगे, कल भी देखेंगे तो वो आपको देखने को मिलता है, यानी वो एक रिकॉग्नाइजेबल शेप बनाते हैं, यानी उस शेप को आप याद रख सकते हैं। यानी group of star, group of star जो कि एक पर्टिकुलर शेप बनाते हैं, उन स्टार्स के ग्रुप को कहा जाता है कॉन्स्टेलेशंस। और इनमें बहुत आ, कुछ ऐसे कॉन्स्टेलेशन है जो कि काफी फेमस है, उनके बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे, जैसे कि उर्सा मेजर, ओरियन, इसके अलावा भी और हैं, उनको हम पढ़ेंगे। अब बच्चों ये है क्या एक्चुअली में, तो ये क्या है, ग्रुप्स ऑफ स्टार है, ग्रुप्स ऑफ स्टार है जिनके शेप को आप इजीली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, जिनको आप इजीली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। पर उसके लिए आपको पता होने चाहिए कि वो कॉन्स्टेलेशन है वो कैसे दिखते हैं, वो कैसे दिखते हैं। अभी अभी हम पढ़ने वाले हैं कि वो कैसे दिखते हैं। फिर इस क्लास के बाद आप जाइए और देखिए इन कॉन्स्टेलेशंस को। ओके, चलते हैं आगे, बात करते हैं हम पहले कौन, कुछ ये कॉन्स्टेलेशन होते हैं बच्चों आसमान में, जैसे कि ग्रेट बियर जिसे हम कहते हैं, जिसे हम कहते हैं उर्सा मेजर, जिसे हम कहते हैं उर्सा मेजर, या फिर इसे हम कहते हैं सप्त ऋषि, उर्सा मेजर या फिर सप्त ऋषि भी इसे कहते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे ओरियन की, फिर आपको एक तीसरा देखने को मिलेगा कैसियो, कैसियोपिया और लियो मेजर। ये कुछ फेमस कॉन्स्टेलेशंस हैं जो कि हमें दिखाई देते हैं। अब ये कहां-कहां होते हैं, आपने देख सुन लिया, पढ़ लिया कि हाँ ठीक है ये होते हैं, पर हम इनको देख कहां सकते हैं, कहां पर हमको ये देखने को मिलेंगे? तो अब मैं एक एक करके आपको बताता हूं कि आप इनको आसमान में कहां पर देख सकते हैं। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम बात करते हैं उर्सा मेजर की, जिसे हम सप्त ऋषि भी कहते हैं। वो कुछ ऐसा दिखाई देता है और इसमें टोटल सेवन स्टार्स होते हैं, इसमें टोटल सात तारे होते हैं, सात तारे होते हैं। बच्चों इसका शेप कैसा दिख रहा है? इसका शेप ऐसा दिख रहा है कि ये कुछ चम्मच जैसा है, चम्मच जैसा रहता है। इसे हम कहते हैं उर्सा मेजर या फिर सप्त ऋषि। सप्त ऋषि, सप्त ऋषि, सप्त ऋषि क्यों नाम दिया गया? क्योंकि एंशिएंट अगर हम बात करें, हम अपने जो हमारी मैथोलॉजिकल बुक होती है इंडियन मैथोलॉजी, उसमें सात ऋषियों का वर्णन किया गया है और इन सात तारों से उन सात ऋषियों को रिप्रेजेंट किया जाता है जो कि वेदास को, वेदास के बारे में उनको ज्ञान होता है और वो वेदास को अगली पीढ़ी में सुनाते थे। तो उन सातों ऋषियों का बताया गया है कि इस कॉन्स्टेलेशन में वो सात ऋषि होते हैं। कौन-कौन होते हैं बच्चों, वो कौन-कौन होते हैं, बात करते हैं हम।
उनके बारे में। उससे पहले हम देखते हैं कि ये जो उर्सा मेजर है, जो सप्तऋषि है, वो आपको आसमान में कहाँ देखने को मिलेगा और किस समय देखने को मिलेगा। तो बच्चों ये आपको समर, समर के समय में यानी गर्मियों के समय में आपको उर्सा मेजर देखने को मिलेगा। और इसके अलावा इसको और भी कुछ नाम दिए जाते हैं, जैसे कि Big Dipper, Great Bear and Saptarishi. Saptarishi इसमें टोटल सेवन स्टार्स होते हैं जो कि सात ऋषियों को रिप्रेजेंट करते हैं। ये बच्चों क्वेश्चन मार्क या फिर बिग लेडल की तरह अपीयर होता है, ये क्वेश्चन मार्क या बिग लेडल की तरह अपीयर होता है। इसके अलावा जैसा कि आप सभी ने देखा, ये देखिए ये क्या है बच्चों, इसको अगर हम एक हैंडल देखें तो ये क्या है, एक हैंडल के रूप में है जिसमें तीन स्टार होते हैं और चार स्टार एक क्वाड्रिलेटरल को फॉर्म करते हैं। तीन स्टार मिलकर एक हैंडल बनाते हैं और उससे एक क्वाड्रिलेटरल होता है जिसमें चार स्टार होते हैं और ये आपस में जुड़े हुए होते हैं, ये आपस में जुड़े हुए होते हैं। अब बच्चों ये जो सप्त ऋषि है, इसमें जो सात ऋषियों का वर्णन किया गया है वो सात ऋषि कौन-कौन से हैं? तो वो है मरीचि, ऋषि वशिष्ठ, ऋषि अंगीरा, ऋषि अत्रि, ऋषि पुलत, पुलस्त्य, ऋषि पुलहा, ऋषि क्रतु। ये सात ऋषि मुनि हैं जिनके बारे में बताया गया है, जिनके बारे में बताया गया है। और ये जो है बच्चों, ये ऋषि, इन्हें क्या है, इटर्नल नॉलेज ऑफ वेदास। जो वेदास हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, जो चार वेद हैं, उन वेदों, वेदों का इन्हें ज्ञान है। और ये नए युगों में, नए युगों में क्या करते हैं, नए युगों में लोगों को उन वेदों की व्याख्या करते हैं कि उन वेदों में क्या-क्या चीजें लिखी गई हैं। तो बच्चों ये कॉन्स्टेलेशन, ये जो सप्तऋषि है, ये आपको देखने को मिल जाएगा। आपको कब देखना है, समर के समय में देखना है, तो ये आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसके अलावा बच्चों इसकी हेल्प से, इसकी हेल्प से हम जो पोल स्टार होता है उस पोल स्टार को भी हम आसमान में ढूंढ सकते हैं। कैसे ढूंढ सकते हैं बच्चों, कैसे ढूंढ सकते हैं? तो जो हमारा पोल स्टार होता है उसे अगर आपको देखना हो आसमान में कि कहां पर है वो, तो आप देखिए सप्तऋषि, सप्तऋषि जो तारा होता है बच्चों, सप्तऋषि तारे में जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा था, जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा था एक बाउल के शेप में, उस बाउल के शेप में एंड पर जो दो स्टार्स थे, जो दो स्टार्स थे, आप उन दोनों स्टार्स से सीधे स्ट्रेट लाइन में आप देखिए, आपको सीधे स्ट्रेट लाइन में देखना है। कहां पर देखना है बच्चों, तो कहां पर देखना है, आपको देखना है सदर्न हेमिस्फीयर में, आपको देखना है सदर्न हेमिस्फीयर में। आप इन दो स्टार से सीधी लाइन में देखिए और जितनी डिस्टेंस उन दो स्टार्स के बीच में है उसका जस्ट फाइव टाइम्स, फाइव टाइम्स आप इसको, उस डिस्टेंस को बढ़ा दीजिए तो आप देखेंगे आपको एक तारा दिखेगा जो कि बहुत चमकीला नहीं होगा, जो कि बहुत चमकीला नहीं है, उसी तारे को कहा जाता है पोल स्टार, जिसकी पोजीशन, जिसकी पोजीशन हमेशा सेम रहती है, यानी वो अपनी पोजीशन से चेंज नहीं होता है जब हम उसे अर्थ से देखते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण आप सभी लोगों को पता है, क्योंकि जो पोल स्टार होता है वो अर्थ के एक्सिस के जस्ट ऊपर होता है, इस वजह से वो हमें मूव होता हुआ दिखाई नहीं देता है। यानी अगर आपको, आपको आसमान में पोल स्टार ढूंढना है तो आप जो सप्तऋषि तारा है, जो उर्सा मेजर है, उर्सा मेजर का जो बाउल बन रहा था जिसमें चार स्टार थे, उन फोर स्टार्स में से दो स्टार्स से एक सीधी रेखा स्ट्रेट लाइन खींचिए और वो स्ट्रेट लाइन उन दोनों स्टार्स के बीच में जितनी डिस्टेंस है उसका फाइव टाइम्स होनी चाहिए, तो आपको एक स्टार दिखेगा जो कि ज्यादा ब्राइट नहीं होगा। उसी स्टार को कहा जाता है पोल स्टार, उसी स्टार को कहा जाता है पोल स्टार। अब बच्चों ये जो कॉन्स्टेलेशन होते हैं, कॉन्स्टेलेशन जो होता है उर्सा मेजर, वो आपको सदर्न हेमिस्फीयर में, सदर्न हेमिस्फीयर में कुछ जगहों पर दिखाई नहीं देगा, वो आपको सदर्न हेमिस्फीयर में कुछ जगहों पर दिखाई नहीं देगा। यानी वो दिखाई कहां पर देगा? वो आपको दिखाई देगा नदर्न, नदर्न हेमिस्फीयर में, वो आपको दिखाई देगा नदर्न हेमिस्फीयर में। ओके, यानी आपको सदर्न हेमिस्फीयर में कुछ जगहों पर उर्सा मेजर जो है वो दिखाई आपको नहीं देगा। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं जो दूसरा हमारा, दूसरा हमारा कॉन्स्टेलेशन है वो है बच्चों ओरियन, वो है ओरियन। ओरियन अब आप देख सकते हैं यहां पर एक फाइटर है, एक हंटर है, दिख रहा है आपको। इसके हाथ में ये एक शील्ड है, इसके हाथ में एक क्या है, ये तलवार है। अब इस व्यक्ति के, इस जो हंटर है, अब अगर आप ध्यान से देखिए तो इस हंटर के ये जो यहाँ पे कमर में, इसके वेस्ट में, इसके कमर में क्या है, एक बेल्ट लगा हुआ है, एक बेल्ट लगा हुआ है और उस बेल्ट के फॉर्म में यहाँ पर तीन स्टार देखने को मिलते हैं। ये बच्चों जो ओरियन है, इस ओरियन में सेवन से एट, सात से आठ स्टार हमको दिखाई देते हैं, सात से आठ स्टार हमको दिखाई देते हैं, जिसमें कि बीच के जो तीन स्टार होते हैं वो एक सीधी लाइन में होते हैं, वो हमें ओरियन के बेल्ट जैसे दिखाई देते हैं। इसकी हेल्प से, इसकी हेल्प से, ओरियन की हेल्प से आसमान में चमकने वाले सबसे ब्राइटेस्ट स्टार को हम फाइंड कर सकते हैं। यानी हमारे आसमान में, हमारे आकाश में जो सबसे चमकीला तारा होता है साइरस, बच्चों साइरस, वो हम ओरियन की हेल्प से उसको फाइंड कर सकते हैं। आपको जहां पर ओरियन देखिए बच्चों, ओरियन में जो बेल्ट होता है, यानी जो तीन स्टार होते हैं बीच में, आप उन तीनों स्टार से एक सीधी लाइन खींचिए तो आपको एक बहुत ही चमकीला तारा देखने को मिलेगा। वो तारा कौन सा है? वो है साइरस, जो कि हमारे, आ, हमारे आसमान में सबसे चमकीला तारा है, सबसे चमकीला तारा है।
ओके, अब बच्चों जो ओरियन है वो हमको कब दिखाई देता है? तो वो हमको दिखाई देता है विंटर्स के समय। विंटर्स के समय इसमें सात से आठ ब्राइटेस्ट स्टार होते हैं, यानी सात से आठ तारे होते हैं जो कि हमको दिखाई देते हैं। इसको हम हंटर भी कहते हैं। हंटर क्यों कहते हैं, मैंने अभी आपको बताया कि इसकी जो हंटर का जो बेल्ट होता है वो उसके जो तीन तारे हैं वो हंटर के बेल्ट जैसे लगते हैं, यानी इसे हम बेल्ट ऑफ हंटर, यानी जो थ्री मिडिल स्टार होते हैं ओरियन के, उन्हें हम बेल्ट ऑफ हंटर भी कहते हैं, उन्हें हम बेल्ट ऑफ हंटर भी कहते हैं। अब बच्चों ओरियन में आपने देखा, ओरियन में आपने देखा तो ये जो तारे हैं ये किस फॉर्म में अरेंज है? ये एक क्वाड्रिलेटरल के फॉर्म में, ये एक क्वाड्रिलेटरल के फॉर्म में अरेंज है। और इसकी हेल्प से, ओरियन की हेल्प से जो साइरस है, जो कि ब्राइटेस्ट स्टार है स्काई में, हम उसे लोकेट कर सकते हैं, हम उसे लोकेट कर सकते हैं। कैसे लोकेट किया हमने बच्चों? तो जो तीन स्टार थे, जो तीन स्टार थे ओरियन में, उस स्टार से हमने एक स्ट्रेट लाइन खींची, स्ट्रेट लाइन खींची जो कि कहाँ है? टुवर्ड्स the east, यानी ईस्ट की डायरेक्शन में हम खींचेंगे। ये जो तीन स्टार है जो ओरियन के, इन तीन स्टार से एक स्ट्रेट लाइन हम खींचेंगे किस डायरेक्शन में? टुवर्ड्स ईस्ट। ईस्ट की डायरेक्शन में जब हम एक लाइन खींचेंगे तो वो लाइन हमें लेके जाएगी एक बहुत ही चमकते हुए तारे की ओर, और वही तारा क्या है बच्चों? वो है साइरस, जो कि हमारे एटमोस, हमारे अर्थ, आसमान में चमकने वाला सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है, सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है। तो बच्चों ये था सेकंड कॉन्स्टेलेशन जिसे हम कहते हैं ओरियन। इसके अलावा भी, इसके अलावा भी आपको एक कॉन्स्टेलेशन देखने को मिलेगा जो कि डिस्टॉर्टेड डब्ल्यू या एम के शेप में होता है। अगर आप इसे देखें तो ये एक डब्ल्यू या फिर एम जैसा शेप बन रहा है, डब्ल्यू या एम जैसा शेप बन रहा है, जिसे हम कहते हैं कैसियोपिया, जिसे हम कहते हैं कैसियोपिया। ये आपको कहां पर देखने को मिलेगा बच्चों? तो ये आपको देखने को मिलेगा नदर्न स्काई में। किस समय? विंटर्स के समय। नदर्न स्काई में देखने को मिलेगा विंटर्स के समय। विंटर्स के समय कैसा दिखता है बच्चों? डब्ल्यू या एम को। यानी अब आप, अब आप इन तीनों, इन तीनों कॉन्स्टेलेशन को जाके देखिएगा तो आपको देखने को मिलेगा कि हाँ ऐसा सही में है। यानी यहां पर आपको एक कैसियोपिया जो कि डिस्टॉर्टेड डब्ल्यू या एम है, आपको ओरियन देखने को मिलेगा, आपको लियो मेजर और आपको उर्सा मेजर देखने को मिलेगा। अब बच्चों अगर हम बात करें कॉन्स्टेलेशन की, तो हमने बोला कि जो उर्सा मेजर है उसमें सात स्टार हैं, ओरियन में सात से आठ स्टार हैं। तो क्या सच में एक कॉन्स्टेलेशन में सिर्फ इतने स्टार होते हैं? तो ये बिल्कुल गलत है। नहीं बच्चों, एक कॉन्स्टेलेशन में बहुत सारे स्टार्स होते हैं। हम कह सकते हैं कि वो हंड्रेड बिलियंस ऑफ स्टार हो सकते हैं, पर, पर हमें वहां पर कुछ जो ब्राइटेस्ट स्टार होते हैं सिर्फ वही दिखाई देते हैं, इस वजह से हमें पूरा शेप नहीं दिखता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं यहां पर, ओरियन में आप देख सकते हैं इसमें कितने Star हैं, बहुत सारे Star होते हैं, पर ये क्या है, काफी ज्यादा दूर है। बहुत ज्यादा दूर होने की वजह से वो इतने ब्राइट नहीं होते हैं कि हम उनको रिकॉग्नाइज कर सके, वो हमें दिख सके। यानी एक कॉन्स्टेलेशन में बहुत सारे Star होते हैं, पर बहुत सारे Star में से कुछ ही ऐसे होते हैं जो कि ब्राइटेस्ट होते हैं और उनकी हेल्प से हमको एक शेप बनता हुआ दिखाई देता है। तो बच्चों एक कॉन्स्टेलेशन में सिर्फ पांच छह Star नहीं होते हैं, वो बहुत ज्यादा Star होते हैं, पर हमें सिर्फ जो गिने चुने यानी हम कह सकते हैं पांच या दस ही जो Star होते हैं ब्राइटेस्ट Star, वो हमें दिखते हैं, जिससे हम एक शेप का फॉर्मेशन करते हैं। तो बच्चों ये थी कॉन्स्टेलेशन की बात। अब हम आगे चलेंगे अपने solar system के बारे में। Solar system के बारे में हम पढ़ेंगे आखिर क्या है solar system और solar system के हिस्से कौन-कौन है, कौन-कौन solar system का पार्ट होते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलते हैं हम आगे बात करते हैं solar system के बारे में। अगर हम बात करें इस यूनिवर्स की, तो बच्चों हमारे यूनिवर्स में बिलियंस ऑफ गैलेक्सी हैं और उन बिलियंस ऑफ गैलेक्सी में से एक गैलेक्सी है जिसे हम कहते हैं मिल्की वे। उस मिल्की वे में बिलियंस ऑफ Star हैं और उन बिलियंस ऑफ Star में से एक Star है सन, और उस सन के अराउंड एट प्लैनेट्स हैं और उन एट प्लैनेट्स में एक प्लैनेट है हमारा अर्थ, जहां पर हम लोग रहते हैं। इसका मतलब इस यूनिवर्स में बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज के बिलियंस ऑफ Star होते हैं और हर एक Star का अपना solar system होता है। तो बच्चों हम पढ़ने वाले हैं अपना solar system, यानी हम पढ़ने वाले हैं सन का solar system. तो बच्चों solar system हम किसे कहेंगे? तो बच्चों सन और सन के अराउंड रिवॉल्व होने वाली सेलेस्टियल बॉडीज को कहा जाता है solar system, जिसके बारे में हम एक एक करके पढ़ने वाले हैं। अब बच्चों जब हम बात कर रहे हैं सन और सन के अराउंड मूव होने वाली सेलेस्टियल बॉडीज, तो वो क्या-क्या हो सकती हैं? वो प्लैनेट्स हो सकते हैं, वो मून हो सकते हैं, वो एस्टेरॉइड हो सकते हैं और वो कॉमेट्स हो सकते हैं। यानी वो सारी बॉडीज, ये सारी बॉडीज सन के अराउंड मूव करती हैं, जिसे कंबाइंड रूप से हम solar system कहते हैं। आखिर ये solar system रहता कैसे, एक साथ कैसे रहता है? तो बच्चों सन और उन सेलेस्टियल बॉडीज के बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन इन सभी सोलर, इस solar system को, उन सारी बॉडीज को सन के साथ एक जगह पर एक रूप में रखता है, जिसे हम solar system कहते हैं। ठीक है बच्चों, sun and celestial bodies which revolve around the sun is known as solar system. और इस solar system में लार्ज नंबर ऑफ बॉडीज हैं, जैसे कि प्लैनेट्स, कॉमेट्स, asteroids and meteors. अब ये सारे जो ऑब्जेक्ट हैं वो सन से कैसे बंधे हुए रहते हैं? तो ये बंधे रहते हैं सन और उन ऑब्जेक्ट्स के बीच में लगने वाले ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन से। अब अगर हम बात करें बच्चों solar system में अपने स्टार सन की, तो सन बच्चों एक स्टार है जो कि एक ल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट है, वो खुद लाइट प्रोड्यूस करता है। बच्चों सन में क्या होता है? सन में हाइड्रोजन जो गैस होती है वो हीलियम गैस में कन्वर्ट होती है, as a result of which tremendous amount of heat निकलती है और वो हीट लाइट एनर्जी के फॉर्म में भी कन्वर्ट होती है। और बच्चों सन से निकलने वाली हीट ही हमारे solar system में एक इकलौता जरिया होता है एनर्जी का। अर्थ पर जो भी एनर्जी मिलती है बच्चों वो सारी एनर्जी हमको मिलती है सन से, वो सारी एनर्जी हमको मिलती है सन से। सन बच्चों हीट और एनर्जी का मेन सोर्स है सारे प्लैनेट्स के लिए। किस सारे प्लैनेट्स के लिए? तो हमारे solar system में जितने भी प्लैनेट्स हैं उन सभी प्लैनेट्स के लिए सन ही एक एनर्जी का सोर्स है। बच्चों अगर हम बात करें अपने solar system की, तो प्रेजेंटली हमारे solar system में टोटल एट प्लैनेट्स हैं, टोटल एट प्लैनेट्स हैं। आप यहां पर देख सकते हैं बच्चों टोटल एट प्लैनेट्स हैं। इन एट प्लैनेट्स में से जो स्टार्टिंग के फोर प्लैनेट्स हैं बच्चों, ये जो स्टार्टिंग के फोर प्लैनेट्स हैं इन्हें हम कहते हैं टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स, और लास्ट के जो फोर प्लैनेट्स हैं बच्चों इन्हें हम कहते हैं गैसियस, गैसियस और जोवियन प्लैनेट्स। इन्हें हम कहते हैं गैसियस और जोवियन प्लैनेट्स। स्टार्टिंग के फोर प्लैनेट्स को हम कहते हैं, स्टार्टिंग के फोर प्लैनेट्स को हम कहते हैं टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स, लास्ट के फोर प्लैनेट्स को हम कहते हैं जोवियन और गैसियस प्लैनेट। इन्हें हम इनर प्लैनेट भी कहते हैं, इन्हें हम आउटर प्लैनेट भी कहते हैं। अब बच्चों हम एक एक करके, एक एक करके सारे प्लैनेट्स के बारे में बात करते हैं, एक एक करके सारे प्लैनेट्स के बारे में बात करते हैं। उससे पहले आप सभी लोगों के लिए एक क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया है which of the following is not a member of solar system, यानी इनमें से, इनमें से कौन solar system का हिस्सा नहीं है। एक एस्टेरॉइड, सैटेलाइट, कॉमेट या Constellations, इनमें से कौन solar system का हिस्सा नहीं है? तो आप सभी लोग आंसर बताइए इसका क्या होगा। चलते हैं आगे बच्चों, अगर हम बात करें प्लैनेट्स की, हमने solar system में सन के बारे में बात कर ली। सन जो कि एक स्टार है और सन के अराउंड एट प्लैनेट्स, एट प्लैनेट्स रिवॉल्व होते हैं। और बच्चों एट प्लैनेट्स के अलावा, एट प्लैनेट्स के अलावा कॉमेट्स, एस्टेरॉइड्स भी सन के अराउंड रिवॉल्व होते हैं। अब बच्चों अगर हम बात करें दूसरा पार्ट, यानी solar system में सन के अलावा और क्या-क्या होते हैं, तो सन के अलावा होते हैं बच्चों प्लैनेट्स। क्या होते हैं प्लैनेट्स? तो बच्चों इस आसमान में, स्काई में दिखने वाले वो ऑब्जेक्ट्स जो कि चमकते नहीं हैं, जो कि ट्विंकलिंग नहीं करते हैं, जो कि नॉन ल्यूमिनेटेड होते हैं, यानी वो खुद लाइट प्रोड्यूस नहीं करते हैं, बल्कि जब सन से लाइट उन पर इंसिडेंट होती है और वो रिफ्लेक्ट बैक होके हमारी आंखों तक आती है, तब हम उनको देख पाते हैं। यानी प्लैनेट्स बच्चों जो कि do not have their light, यानी उनकी खुद की कोई लाइट नहीं होती है। और बच्चों प्लैनेट्स की अगर हम बात करें तो प्लैनेट्स क्या होते हैं बच्चों? एक फिक्स्ड पाथ में, एक फिक्स्ड पाथ में मूव करते हैं और उस पाथ को उस प्लेनेट का, उस पाथ को उस प्लेनेट का ऑर्बिट कहा जाता है, उसका ऑर्बिट कहा जाता है, ऑर्बिट कहा जाता है। अब बच्चों जब ये प्लेनेट हैं जो कि एक डेफिनेट पाथ में मूव कर रहे हैं, जब ये मूव करेंगे तो जाहिर सी बात है इनकी जो पोजीशन है वो कंटिन्यूअसली चेंज होती रहेगी, यानी planets keep changing their position, यानी प्लैनेट्स की पोजीशन चेंज होती रहती है क्योंकि ये कंटिन्यूअसली मूव कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं अराउंड द सन। अब कैसे रिवॉल्व कर रहे हैं, इनको मूव करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, इनको मूव करने के लिए फोर्स की रिक्वायरमेंट होगी, तो वो कहां से मिलता है? तो वो मिलता है उस प्लेनेट और सन के बीच में लगने वाले ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन की वजह से। तो बच्चों हमने solar system में बात की सन के बारे में, हमने बात की प्लैनेट्स के बारे में। प्लैनेट्स वो सेलेस्टियल बॉडीज होती हैं जिनकी खुद की लाइट नहीं होती है, वो बॉडीज होती हैं जो कि नॉन ल्यूमिनस होती हैं। और बच्चों जो प्लेनेट होता है वो अपनी पोजीशन कंटिन्यूअसली चेंज करता रहता है। प्लेनेट जो होता है बच्चों वो एक फिक्स्ड पाथ में मूव करता है, उस पाथ को हम कहते हैं, उस पाथ को हम कहते हैं ऑर्बिट। अब बच्चों जो प्लेनेट है वो सन से जितना ज्यादा दूर होगा, जितना ज्यादा दूर होगा उसका जो ऑर्बिट है वो उतना ही बड़ा होगा और उस प्लेनेट को उतना ज्यादा टाइम लगेगा सन के अराउंड पूरा एक कंप्लीट रिवोल्यूशन लगाने में। ओके, आगे चलते हैं बच्चों। अब हम प्लैनेट्स जो हमारे आ, Solar system में है, आठ प्लेनेट हैं, हम एक एक करके सारे प्लैनेट्स के बारे में बात करेंगे और देखेंगे उनकी खासियत क्या है। तो हम स्टार्ट करेंगे बच्चों सन के सबसे नियरेस्ट से हम स्टार्ट करेंगे और हम जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ती जाएगी सन से वैसे वैसे हम प्लैनेट्स के बारे में पढ़ते जाएंगे। तो सबसे पहला जो सबसे नियरेस्ट है बच्चों सन के वो है मरकरी, यानी मरकरी जो है वो सन के सबसे नियरेस्ट Star है, नियरेस्ट प्लेनेट है। जो बच्चों मरकरी है वो सन के सबसे नियरेस्ट प्लेनेट है बच्चों। इसके साथ साथ ये हमारे solar system का, ये हमारे solar system का स्मॉलेस्ट प्लेनेट भी है, इसकी कोई सैटेलाइट नहीं है। सैटेलाइट क्या होती है बच्चों? सैटेलाइट क्या होती है? तो सैटेलाइट हम उस ऑब्जेक्ट को कहेंगे, उस ऑब्जेक्ट को कहेंगे जो कि प्लेनेट के अराउंड रिवॉल्व होता है, या फिर हम कहें किसी एक सेलेस्टियल बॉडी के अराउंड अगर दूसरी सेलेस्टियल बॉडी रिवॉल्व होती है तो उस दूसरी बॉडी को हम पहली बॉडी का प्लेनेट, उस दूसरी बॉडी को पहली बॉडी का हम सैटेलाइट कहेंगे। इसका मतलब अर्थ भी क्या है बच्चों? अर्थ सन की एक सैटेलाइट है, क्योंकि अर्थ क्या कर रही है? सन के अराउंड रिवॉल्व हो रही है। यानी अगर अर्थ के अराउंड कोई ऑब्जेक्ट रिवॉल्व होगा तो उस ऑब्जेक्ट को हम सन का प्लेनेट, उस ऑब्जेक्ट को हम अर्थ का क्या कहेंगे? सैटेलाइट कहेंगे। तो बच्चों जो मरकरी है उसकी कोई सैटेलाइट नहीं, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट मरकरी के अराउंड रिवॉल्व नहीं होता है। ये क्या है बच्चों मरकरी? मरकरी सन के नियरेस्ट है, सबसे पास है। ये हमारे solar system का सबसे छोटा प्लेनेट है और इसकी खुद की कोई सैटेलाइट नहीं है, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट इस मरकरी को रिवॉल्व नहीं करता है, इसके अराउंड मूव नहीं करता है। मरकरी को बच्चों हम बुध भी कहते हैं, मरकरी को हम बुध भी कहते हैं। अब चलते हैं हम दूसरे प्लेनेट पर जो कि मरकरी के जस्ट आगे आता है, यानी हम कहां से कहां जा रहे हैं, हम सन से पीछे की ओर जा रहे हैं, यानी हम दूर जा रहे हैं सन से। तो सन से सबसे पास में है मरकरी, मरकरी के बाद आता है बच्चों वीनस, मरकरी के बाद आता है वीनस, और ये सभी प्लेनेट में सबसे ब्राइटेस्ट होता है, ये सबसे ब्राइटेस्ट होता है, यानी ये बच्चों brightest planet in the night sky होता है। और अगर हम बात करें, अगर हम बात करें तो सारे प्लेनेट्स यानी जितने भी प्लेनेट है, आठ प्लेनेट है, उन एट प्लेनेट में से सबसे गर्म मरकरी के बाद क्या होता है बच्चों, उनमें सबसे गर्म वीनस होता है, मरकरी नहीं होता है। अगर आप कहेंगे कि बच्चों मरकरी सबसे पास में है सन के, तो उसको गर्म होना चाहिए, पर वो ना होके वीनस सबसे गर्म है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है बच्चों कि जो वीनस है इस पर CO2 जो है वो ज्यादा मात्रा में है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा मात्रा में होने की वजह से इस पर जो हीट ट्रैप होती है, यानी सन से जो हीट आती है वो ज्यादा ट्रैप होती है, जिस वजह से वीनस का जो टेम्परेचर है वो मरकरी के टेम्परेचर से ज्यादा है। यानी ये सन के पास ना होते हुए भी हमारे solar system का सबसे गर्म, सबसे हॉट प्लेनेट है। इस वजह से बच्चों ये ब्राइट है, चमकता भी है। और बच्चों जो वीनस है इसे हम मॉर्निंग और इवनिंग Star भी कहते हैं, जबकि ये एक प्लेनेट है। इसे हम मॉर्निंग और इवनिंग Star भी कहते हैं, जबकि ये एक Star नहीं है, जबकि ये एक Star नहीं है। अगर हम बात करें सैटेलाइट की तो वीनस की कोई सैटेलाइट नहीं है, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट वीनस के अराउंड रिवॉल्व नहीं करता है, कोई भी ऑब्जेक्ट वीनस के अराउंड रिवॉल्व नहीं करता है। अगर हम बात करें बच्चों वीनस के मोशन के बारे में, तो बच्चों जो हमारी अर्थ है वो वेस्ट टू ईस्ट मूव करती है, जबकि Venus east to west move करता है, यानी अर्थ से उल्टा चलता है, ये अर्थ से उल्टा चलता है। जहां पर हम बात करें अपने अर्थ की तो वो वेस्ट टू ईस्ट मूव करती है, जो वीनस है वो ईस्ट टू वेस्ट मूव करता है। तो बच्चों पहला प्लेनेट था सन से सबसे करीब मरकरी, सबसे छोटा, सबसे पास और कोई सैटेलाइट नहीं। दूसरा प्लेनेट वीनस जो कि सन से करीब तो नहीं है पर वो सबसे गर्म है, सबसे ब्राइटेस्ट है, इसकी कोई भी सैटेलाइट नहीं है। आगे चलते हैं, सन से थर्ड नंबर पर जो प्लेनेट आता है बच्चों वो है हमारी अर्थ। और इस नॉन यूनिवर्स में, इस नॉन यूनिवर्स में अर्थ ही एक ऐसा प्लेनेट है जिस पर लाइफ पॉसिबल है, जिस पर लाइफ पॉसिबल है। अब क्यों पॉसिबल है? तो बच्चों लाइफ होने के लिए, जीवन के लिए जो भी रिक्वायर्ड कंडीशंस है वो अर्थ पर सारी मिलती हैं, क्योंकि अर्थ जो है वो सन से एक फिक्स्ड डिस्टेंस, एक हम कहें तो अच्छी दूरी पर है, गुड डिस्टेंस पर है, जिसकी वजह से जो टेम्परेचर रेंज है वो बिल्कुल अच्छा है। अर्थ पर आपको पानी मिलता है, अर्थ पर वाटर है जो कि लाइफ के सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ अर्थ पर ओजोन लेयर की परत भी है जो कि हमें जो कि हमें हार्मफुल रेज जो हो सन से आती हैं उन रेज से बचाती है। यानी ब्लैंकेट ऑफ ओजोन, वाटर और राइट टेम्परेचर रेंज होने की वजह से अर्थ पर लाइफ पॉसिबल है। यानी नॉन यूनिवर्स में अर्थ ही एक ऐसा प्लेनेट है जहां पर लाइफ है। अगर हम बात करें बच्चों अर्थ के सैटेलाइट की, तो अर्थ की एक नेचुरल सैटेलाइट है जिसे हम मून कहते हैं। अर्थ की एक नेचुरल सैटेलाइट है जिसे हम मून कहते हैं। और बच्चों जो अर्थ है हमारी, जो अर्थ है वो अपनी एक्सिस पर परपेंडिकुलर नहीं है, वो अपनी एक्सिस पर टिल्ट है, यानी वो अपनी एक्सिस पर टिल्ट है और अपनी एक्सिस पर रोटेट करती है, जिसके कारण टिल्ट होने के कारण अर्थ पर जो भी सीजन होते हैं वो इसके टिल्टनेस के कारण होते हैं। यानी बच्चों जो सीजन आपने देखे हैं, जो आप सीजन अर्थ पर होते हैं, चाहे वो विंटर हो, चाहे वो समर हो, चाहे वो रेनी सीजन हो, वो अर्थ में जो झुकाव है उसके कारण ही देखने को मिलते हैं। आगे चलें, अगर हम बात करें अर्थ के बाद जो प्लेनेट आता है वो है मार्स। तो बच्चों अर्थ के बाद जो प्लेनेट आता है वो है मार्स, और ये अर्थ के ऑर्बिट के बाहर पहला प्लेनेट है। यानी अगर हम बात करें सन से डिस्टेंस की, तो इसकी डिस्टेंस फोर्थ नंबर पर आती है। यानी सबसे पहले मरकरी, फिर वीनस, फिर अर्थ, और उसके बाद आता है बच्चों मार्स। बच्चों मार्स जो है वो रेड कलर का दिखाई देता है, यानी उसका जो अपीयरेंस है वो रेड है। वो रेड कलर का इसलिए दिखाई देता है क्योंकि वहां पर आयरन की जो प्रेजेंस है वो बहुत ज्यादा है, यानी आयरन अधिक मात्रा में मिलने के कारण जो मार्स है उसका कलर रेड कलर का दिखाई देता है। हम बात करें रेड प्लेनेट मार्स के सैटेलाइट की, तो बच्चों मार्स की दो सैटेलाइट्स हैं, एक है फोबोस और दूसरी है डिमोस। यानी मार्स की टोटल दो सैटेलाइट हैं, फोबोस एंड डिमोस। बच्चों ये जो प्लेनेट है मार्स तक, मार्स तक जो चार प्लेनेट हो गए, मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, इन चारों प्लेनेट्स को इनर प्लेनेट या टेरेस्ट्रियल प्लेनेट भी कहा जाता है। इनकी डेंसिटी ज्यादा होती है। बाकी के चार जो हैं, जो की है जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, जिन्हें जोवियन और गैसियस प्लेनेट कहा जाता है, उनकी डेंसिटी कम होती है इनर प्लैनेट्स के तुलना में। बच्चों पहला जो प्लेनेट है जो कि जोवियन या गैसियस प्लेनेट जिसे हम कहते हैं वो है जुपिटर। जुपिटर जो है, अगर हम बात करें बच्चों साइज की, तो पूरे solar system में, पूरे solar system में सबसे बड़ा जो साइज है वो है जुपिटर का। यानी जुपिटर हमारे solar system का सबसे बड़ा प्लेनेट है। अगर हम कंपेयर करें इसे अर्थ से, तो एक जुपिटर तेरह सौ, थर्टीन हंड्रेड अर्थ के बराबर है, थर्टीन हंड्रेड अर्थ के बराबर है एक जुपिटर। बट डेंसिटी कम होने की वजह से, डेंसिटी कम होने की वजह से जो मास है वो एक जुपिटर का मास 318 अर्थ के बराबर है। अगर हम बात करें इसके मून की, इसके सैटेलाइट की, तो बच्चों अभी तक जो नोन है उसमें टोटल 79 79 सैटेलाइट्स हैं जुपिटर की। और जुपिटर की एक सैटेलाइट है बच्चों जो कि है गैनीमेड। गैनीमेड वो हमारे solar system में जितने भी प्लैनेट्स हैं और उन प्लैनेट्स के जितनी भी सैटेलाइट्स हैं उनमें सबसे बड़ी सैटेलाइट है गैनीमेड, जो कि जुपिटर की सैटेलाइट है। जुपिटर के बाद बच्चों जो अगला प्लेनेट आता है वो है सैटर्न, जिसे शनि भी कहा जाता है। बच्चों शनि प्लेनेट यानी सैटर्न की अगर हम बात करें तो इसका जो अपीयरेंस है ये येलोइश होता है, यानी ये पीले कलर का होता है। और इसके बारे में एक बहुत ही खास बात यह है कि इसके अराउंड एक बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा रिंग देखने को मिलता है, पर इसे हम नेक्ड आई से नहीं देख सकते हैं, इसे देखने के लिए टेलीस्कोप की जरूरत पड़ती है। अगर हम बात करें अगर हम बात करें सैटर्न के मून की, सैटेलाइट की, तो बच्चों इसके 82 मून्स हैं, यानी हमारे solar system में सबसे ज्यादा नेचुरल सैटेलाइट किसी प्लेनेट की है तो वो है सैटर्न, वो है सैटर्न। ओके बच्चों, अगर हम बात करें सैटर्न की डेंसिटी की तो इसकी डेंसिटी पानी की डेंसिटी यानी वाटर की डेंसिटी से भी कम है। इसका मतलब अगर हम सैटर्न ग्रह को, अगर हम सैटर्न प्लेनेट को पानी में डाल दें तो वो डूबेगा नहीं, बल्कि वो फ्लोट करने लगेगा, वो फ्लोट करने लगेगा। इसके बाद सैटर्न के बाद बच्चों जो प्लैनेट्स आते हैं वो है यूरेनस एंड नेपच्यून, वो है यूरेनस एंड नेपच्यून। और ये हमारे solar system के आउटर मोस्ट प्लेनेट है, ये हमारे solar system के आउटर मोस्ट प्लेनेट है, जिसमें नेपच्यून बच्चों कोल्डेस्ट प्लेनेट है, यानी ये हमारे solar system का कोल्डेस्ट प्लेनेट है। और अगर हम बात करें जो हॉटेस्ट है तो हॉटेस्ट कौन सा है? जो सबसे गर्म ग्रह है वो है वीनस, और सबसे ठंडा ग्रह है बच्चों नेपच्यून। प्लूटो की अगर हम बात करें तो जैसा कि वीनस अपनी एक्सिस पर ईस्ट टू वेस्ट मूव कर रहा था, यूरेनस भी अपनी एक्सिस पर ईस्ट टू वेस्ट मूव करता है। यानी टोटल जो एट प्लैनेट्स हैं हमारे solar system में प्रेजेंटली, उनमें से दो प्लैनेट वीनस और यूरेनस अपनी एक्सिस पर ईस्ट टू वेस्ट मूव करते हैं, जबकि बाकी के planet west to east move करते हैं। अब बच्चों अगर हम बात करें अगर हम बात करें तो क्या हमेशा से हमारे solar system में सिर्फ एट ही प्लैनेट्स हैं? तो नहीं, हमारे solar system में पहले नाइन प्लैनेट्स हुआ करते थे, जिनमें आखिरी जो प्लेनेट था नेपच्यून के बाद वो था प्लूटो। बट 2006 में 2006 में प्लूटो को एक प्लेनेट के दर्जे से हटा दिया गया, यानी 2006 में बोला गया कि जो प्लूटो है वो अब एक प्लेनेट नहीं रहा। क्योंकि बच्चों जो प्लेनेट होता है, प्लेनेट की डेफिनेशन ये है कि वो अपनी एक्सिस पर रोटेट करते हुए एक फिक्स्ड पाथ में सन के अराउंड रिवॉल्व करता है। बट बच्चों जो प्लूटो का पाथ है वो नेपच्यून के पाथ से ओवरलैप होता है, इस वजह से प्लूटो को अब प्लेनेट नहीं माना जाता। यानी 2006 से पहले हमारे solar system में टोटल नाइन प्लैनेट्स हुआ करते थे, बट 2006 के बाद सिर्फ एट प्लैनेट बचे और जो लास्ट प्लैनेट है हमारे solar system का वो है नेपच्यून। तो बच्चों हमने अपने solar system में अभी तक बात कर ली सन के बारे में और एट प्लैनेट्स के बारे में, उनकी खासियत क्या है, उनके मून कितने हैं, उनके साइज के सभी चीजों के बारे में बात कर ली। अब इसके बाद हम चलते हैं हमारे solar system का और भी जो पार्ट है उनके बारे में हम बात करेंगे, पर उससे पहले आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सन का एक प्लेनेट नहीं है। Which of the following is not a planet of sun? Sirius, Saturn, Mercury and Earth. यानी इनमें से बच्चों कौन सन का प्लेनेट नहीं है। क्या करना है, अपनी वीडियो को रोकिए, आंसर बताइए और फिर वीडियो को कंटिन्यू कीजिए। आगे चलते हैं हम, आगे चलते हैं हम अपने solar system में हमने सन और प्लैनेट्स के बारे में बात कर ली है। अब हम बात करने वाले हैं कुछ और ऑब्जेक्ट जो कि solar system का हिस्सा है, कुछ और मेंबर जो कि solar system का हिस्सा है, जैसे कि एस्टेरॉइड्स और कमेट्स। जैसे कि एस्टेरॉइड और कमेट, आखिर क्या होते हैं एस्टेरॉइड्स एंड कमेट, तो चलिए अब देखते हैं एक एक करके। बच्चों अगर हम देखें अपने solar system को, तो जो हमारे एट प्लैनेट्स थे, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून, तो जो दो प्लेनेट हैं मार्स और जुपिटर, मार्स और जुपिटर की जो पाथ है बच्चों, यानी जिस पाथ में वो रिवॉल्व करते हैं सन के अराउंड, उसके बीच में काफी ज्यादा गैप है, यानी एक लार्ज गैप है मार्स और जुपिटर के पाथ में, और वो गैप स्मॉल ऑब्जेक्ट से, बहुत ही छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट से भरा हुआ है, ऑक्यूपाइड है, और वो सारे ऑब्जेक्ट्स सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं और उन्हीं स्मॉल ऑब्जेक्ट्स को बच्चों एस्टेरॉइड कहा जाता है और उस बेल्ट को एस्टेरॉइड बेल्ट कहा जाता है। यहां पर आप देख सकते हैं बच्चों, ये सन है और ये है मार्स का पाथ, ये जो पाथ है वो मार्स का है और ये रहा जुपिटर का पाथ। तो बच्चों मार्स और जुपिटर के पाथ में बहुत बड़ा गैप है और उस गैप में छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं और इन्हीं ऑब्जेक्ट को एस्टेरॉइड कहते हैं और इस बेल्ट को एस्टेरॉइड बेल्ट कहा जाता है, इसको एस्टेरॉइड बेल्ट कहा जाता है। तो बच्चों ये भी एक क्या है, solar system का हिस्सा ही है, ये भी solar system का हिस्सा ही है। इसके बाद अगर हम बात करें कमेट्स की, तो कमेट्स क्या होते हैं बच्चों, ये स्मॉल ऑब्जेक्ट होते हैं जो कि सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं हाईली एलिप्टिकल ऑर्बिट में, यानी इनका जो ऑर्बिट होता है वो हाईली एलिप्टिकल ऑर्बिट होता है। और बच्चों जो कमेट होते हैं उनका अपीयरेंस कैसा होता है कमेट्स का, वो bright head with a long tail, यानी कुछ ऐसे दिखाई देते हैं, उनका जो सिर होता है, जो सर होता है वो काफी चमकीला और उनकी पूंछ बहुत लंबी दिखाई देती है। इन्हें हम बच्चों कमेट्स कहते हैं। ये भी हमारे solar system का हिस्सा है। एक खास बात, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन कमेट्स की जो टेल होती है, जो पूंछ होती है, वो हमेशा always directed away from the sun, यानी वो हमेशा सन से दूर रहती है, दूर रहती है। बच्चों अगर हम बात करें ये इनका जो पीरियड कैसा होता है, तो ये पीरियडिकली अपीयर होते हैं, ये पीरियडिकली अपीयर होते हैं ये। और इनमें एक बहुत ही फेमस, बहुत ही फेमस एक कमेट है जिसे हेली, हेली कमेट कहा जाता है, जो कि हर 76 यानी 76 76 सालों में एक बार दिखाई देता है। लास्ट टाइम जो हेली कमेट है बच्चों वो 1986 में दिखा था, 1986 में दिखा था हेली कमेट्स, जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है। तो बच्चों अब आप सभी लोगों के लिए एक क्वेश्चन है कि लास्ट टाइम जो हेली कमेट्स है वो हमें 1986 में दिखा था, तो अगली बार, अगली बार वो हमें कब दिखाई देगा, यानी नेक्स्ट टाइम हमें हेली कमेट कब दिखाई देगा। क्या है यहां पर यह बताया गया है कि जो हेली कमेट है वो हमें हर 76 यानी एवरी 76 ईयर के अंतराल पर, इंटरवल पर वो हमें दिखाई देता है। तो, तो अगर लास्ट 1986 में दिखा था तो अगला कब दिखेगा ये आप लोग बताएंगे। आगे चलते हैं, इसके बाद हमने बात कर ली एस्टेरॉयड की, हमने बात कर ली कमेट्स की, अब हम बात करते हैं मेट्योर्स की। क्या होते हैं तो बच्चों, जब क्लियर स्काई होता है, आसमान में मून नहीं होता है, यानी हम बात कर रहे हैं न्यू मून डे की, तो कभी आपने देखा होगा जो स्टार होता है हमको आसमान में दिखता है, जैसे जिसको आप टूटता हुआ तारा, जिसको आप शूटिंग स्टार्स बोलते हैं, वो क्या होते हैं? क्या वो स्टार होते हैं एक्चुअली? नहीं, वो स्टार नहीं होते हैं बच्चों, वो हमारे solar system में कुछ स्मॉल बॉडीज होती हैं, स्मॉल ऑब्जेक्ट होते हैं, जो कि गलती से अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुस जाते हैं। अर्थ के एटमॉस्फेयर में जब वो बॉडीज घुसती हैं तो उनकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है, और जैसे ही वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुसती हैं तो एटमॉस्फेयर के कारण उन बॉडीज पर फ्रिक्शन लगता है, और फ्रिक्शन के कारण वो बॉडीज हीटअप होने लगती हैं, और हीटअप होती हैं तो वो इवापोरेट होने लगती हैं। एज अ रिजल्ट वहां से काफी ज्यादा हीट निकलती है और हमको लगता है कि कोई तारा है जो कि टूट गया है, तो वहां पर तारा नहीं टूटता है बच्चों, वहां पर कोई छोटा ऑब्जेक्ट, कोई ऑब्जेक्ट जो कि अर्थ के ऑर्बिट में आ गया है और अर्थ के एटमॉस्फेयर में काफी तेजी से गिरता है, तो अर्थ के एटमॉस्फेरिक फ्रिक्शन के कारण वो जलने लगता है और बहुत कम समय में वो ऑब्जेक्ट पूरा जल के एवापोरेट हो जाता है। तो उस ऑब्जेक्ट को कहा जाता है मेट्योर्स। और मेट्योर्स बच्चों, कुछ मेट्योर्स काफी बड़े होने के कारण वो अर्थ के एटमॉस्फेयर को क्रॉस करके जब अर्थ की सरफेस पर आ जाएं, यानी जैसे ही कोई मेट्योर अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर हुआ, एंटर होते ही अर्थ के एटमॉस्फेयर की वजह से उस पर फ्रिक्शन लगने लगता है, जिसकी वजह से हीट जनरेशन होती है और वो इवापोरेट होने लगता है। बट अगर साइज बड़ा हो मेट्योर का तो वो अर्थ के एटमॉस्फेयर को क्रॉस करके अर्थ के सरफेस पर आ जाता है, तो उसे हम कहेंगे मेटेरोइड। यानी वो मेट्योर जो कि अर्थ के सरफेस पर आ जाएगा उसे हम कहेंगे मेटेरोइड्स। तो अब आपको समझ में आ गया होगा मेट्योर्स क्या होते हैं, मेटेरोइड क्या होते हैं। जो मेटेरोइड अर्थ के सरफेस पर आते हैं बच्चों, उनका यूज किया जाता है, साइंटिस्ट उसका यूज करते हैं ये पता करने के लिए कि हमारे यूनिवर्स में जो फॉर्मेशन है, यानी हमारे यूनिवर्स में जो चीजें बनी हुई हैं वो किन मटेरियल की, किस मटेरियल की बनी हुई है। तो I hope कि आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो टूटता हुआ तारा कहते हैं हम, जिस जो शूटिंग स्टार कहते हैं, वो एक स्टार नहीं बल्कि वो एक सेलेस्टियल बॉडी का टुकड़ा होता है जिसे हम मेटियोर्स बोलते हैं। और अगर वही हमारे अर्थ के सरफेस तक पहुंच जाए तो जिसे हम, उसे हम मेटेरॉइड कहते हैं, जो कि कुछ ऐसा दिखता है, जो कि कुछ ऐसा दिखता है। बच्चों ये कंप्लीटली बर्न नहीं होता है, इसका साइज बहुत बड़ा होगा, फ्रिक्शन की वजह से ये बर्न होता तो होगा तो पर कंप्लीटली बर्न नहीं होगा, अर्थ के सरफेस पर पहुंच जाएगा। तो ये था मेटियोर्स और ये थे मेटेरॉइड। इसके बाद हम बात करेंगे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स की। जैसा कि हमने बात की थी बच्चों नेचुरल सैटेलाइट, सैटेलाइट हम किसे कहेंगे तो वो सेलेस्टियल बॉडी जो कि किसी दूसरी सेलेस्टियल बॉडी के अराउंड रिवॉल्व कर रही है। जैसे कि अर्थ, अर्थ भी एक सैटेलाइट है, किसकी? सन की, क्योंकि अर्थ सन के अराउंड रिवॉल्व कर रही है। अर्थ की एक सैटेलाइट है नेचुरल सैटेलाइट जो कि है मून, जो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करती है, तो उसे हम कह रहे हैं नेचुरल सैटेलाइट। तो बच्चों ऐसे सैटेलाइट्स यानी जो कि मैन मेड हो और अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करें, उन्हें हम कहते हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट। आर्टिफिशियल सैटेलाइट तीन टाइप के होते हैं, एक होती है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, एक होती है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट और एक होती है पोलर सैटेलाइट, एक होती है पोलर सैटेलाइट। टोटल तीन टाइप के सैटेलाइट होती हैं बच्चों, जियो स्टेशनरी, जियो सिंक्रोनस और पोलर सैटेलाइट। जब सैटेलाइट अर्थ के इक्वेटर के अराउंड रिवॉल्व करे, यानी अर्थ के इक्वेटर के अराउंड जो सैटेलाइट रिवॉल्व करती है उसे हम कहते हैं जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, और ये thirty six thousand, thirty six thousand kilometre की हाइट पर होती है। पोलर सैटेलाइट बच्चों जो अर्थ के पोल के अराउंड रिवॉल्व करती है उसे हम पोलर सैटेलाइट कहते हैं। इसकी हाइट अंडर 2000 किलोमीटर होती है। और एक होती है बच्चों जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट जो कि अर्थ के एक्सिस के क्या होती है, ये टिल्ट एक्सिस के अलोंग रिवॉल्व करती है, यानी ये इक्वेटर और पोल के अलावा जिस एक्सिस में रिवॉल्व करेगी उसे हम कहते हैं जियोसिंक्रोनस। यानी टोटल तीन टाइप की सैटेलाइट्स होती हैं आर्टिफिशियल, एक जियोस्टेशनरी, जियोसिंक्रोनस और पोलर सैटेलाइट। अगर हम बात करें पूरे इस वर्ल्ड की, तो वर्ल्ड की जो पहली सैटेलाइट मैन मेड आया, फिर आर्टिफिशियल सैटेलाइट थी, वो थे स्पुतनिक। और अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया की फर्स्ट सैटेलाइट थी बच्चों आर्यभट्ट। आर्यभट्ट इंडिया की फर्स्ट सैटेलाइट थी। इसके अलावा भी बहुत सारी सैटेलाइट्स हैं जो कि इंडिया ने लॉन्च की हैं, जैसे कि इनसेट, आईआरएस, कल्पना वन, एडुसेट। ये कुछ इंडियन सैटेलाइट्स हैं जो कि हमारे ऑर्बिट में हैं और ये हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं अबाउट द अर्थ. ये हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं अबाउट द अर्थ. टेलीकम्युनिकेशन में हेल्प करती हैं, जियो स्टेशन टेलीकम्युनिकेशन में हेल्प करती हैं, रिमोट सेंसिंग में हेल्प करती हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट। यानी इन सैटेलाइट्स की हेल्प से हम टेलीकम्युनिकेशन, रिमोट सेंसिंग और इसके अलावा अर्थ के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं। तो बच्चों ये था आपके चैप्टर में सारी चीजें जो कि हमने डिस्कस कर ली हैं। हमने सबसे पहले मून के बारे में पढ़ा, फिर हमने स्टार्स के बारे में पढ़ा, हमने Constellations पढ़े, हमने उसके बाद डिस्कस किया solar system. Solar system में हमने सन और डिफरेंट जो प्लैनेट्स हैं उन सभी को डिस्कस किया। उसके अलावा solar system में कुछ और मेंबर हैं जैसे कि एस्टेरॉइड, कॉमेट्स, इसके अलावा मेटियोर्स, मेटेरॉइड्स और आर्टिफिशियल सैटेलाइट। तो इन सभी के बारे में हमने डिस्कशन कर लिया है। यहां पर आपका चैप्टर होता है एंड। तो बच्चों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए और अपना ध्यान रखिए।